आपके सामने है क्लास 7 इंग्लिश न्यू जैम्स रजना सागर लेसन नमबर 14 दा लेबरनम पॉम की कोसन आसर और एक्सोसाइस की ये वीडियो तो सबसे पहले हम एक्सोसाइस के फर्ष्ट कोसन से स्टार्ट करने वाले हैं Explain the meaning of this line in your own words कोसन नमबर 1 है A lone Lebanon इसका meaning यहाँ पॉम में यूस हुआ है एक ट्री जो बिलकुल अकेला है और किसी भी तरीके से कोई ऐसी कारिय नहीं करता कि कोई उसको notice करे Second है यहाँ पर There is nothing to this tree यहाँ पे इसका answer हमने यहाँ लिखा है Ordinary looking tree that has nothing special साधारन सा एक पेड़ जिसमें कुछ भी अलग नहीं है ठीके कुछ भी special नहीं है The thundry grey sky cast its gloom यहाँ पी meaning है इसका The dusty sky cover its dull leaves यानि धूल भरा आसमान इसकी पत्यों को ढख लेता है Fourth question It burned with tapas light Tapas light का मतलब है यहाँ पे It signed bright like a gemstone यह एक gemstone एक सुनहरे पत्थर की तरह चमक रहा है Question five Five number है Drop Drops gold on Pacer by यहाँ पे गोल्ड मतलब क्या था सोना पर यहाँ पे सोना नहीं यहाँ पे इसकी leaves के बारे में यूस हो रहा था Drop leaves on Those who are passing through the way उन सब पर वो अपनी सुनहरी पत्यों को बरसाता था यह फूलों को बरसाता था जो वहाँ से गुजर रहे होते थे अब है यहाँ पे answer this question में First question How is the tree similar to the crow? कि कैसे tree क्रो ट्री और क्रो एक दूसरे से similar है और कैसे यह different है यह भी question पूछा हुआ है Answer है यहाँ पे The tree is similar to crow in many ways अब कैसे है Both are ordinary दोनों साधारन है and unremarkable creature है यानि कि उनमें ऐसा कुछ अलग नहीं है जिसे उनको notice किया जाए But the tree Lebanon is different from crow पर इससे अलग भी है अब क्या difference है इसमें? Because it does not meet itself noticeable where the crow advertise themselves by cowing and shouting यानि कि कि जो Lebanon tree है वो अपना परिचे नहीं करता ठीक है अपने बारे में नहीं बताता है जबकि crow काउं काउं करके या अपनी किसी तरीके से अवाज निकाल कर अपना परिचे देता है अपनी अड़टाइज करता है Question second How does the Lebanon tree become special in the summer in the monsoon on a windy day? तो इन तीनों सीजन के बारे में यहाँ पर Lebanon tree के लिए पूछा गया है तो आतर इसका The Lebanon tree gives a golden look in the summer यानि कि summer के मौसम में या summer के सीजन में Lebanon tree कैसा दिखता है मतब सुनहरा golden color का दिखाई देता है एट से येलो लिफ्स अट्रेक्ट एवरीवन दिखाई यानि कि सूरज की जब रोशनी सूरज की रोशनी गर्मियों में पत्तियों पर पढ़ती है तो उन पत्तियों से ऐसा लगता है जैसे सुने का वो पेड़ है जैसे सुनहरी पांक उसमें सुनहरी पत्तियों उसमें लगे हुए है मौनसून है इन दा मौनसून इस कवर्ड बाई डार्कनेस ओफ दी क्लाउट्स अब देखो क्या है मौनसून में जो डार्क क्लाउट्स है वो इसको ढगने के कोसिस करते है और विंडी डे में विंडी डे में सुरी हवा जब हवा चलती है तो उसकी पत्तियां टू टूट कर पास जो भी लिकल रहा होता है उसके नीचे से उन सभी के ऊपर बरसती है जिससे की जो लोग हैं उन्हें देखकर खुस होती है कोसन त्री गरश्ट हुआ जो आसमान है वो उसका असर इस ट्री पर कुछ भी नहीं होता जो इस ब्राइट टूपेश यहां पर एक जैम स्टोन है प्रीशियस रतन जैसे प्रीशियस रतन चमकता है जैसे एक अन्मोल रतन जब चमकता है बिलकुल वैसे ही यह इस अधेरे आसमान में भी चमक रहा होता है कोसन फॉर है इसमें अब यहां पर कैसे बैकर को यह खुश करता है यहां पर लिखा हुआ है क्योंकि दा बैकर इस प्लीज तो सी दा ब्यूटी बाइ ब्यूटी ऑफ दी लेबन्नम ट्री ही इस डिलाइट और इंजोई दा ब्यूटीफुल मोमें इस कंपनी और यह इवन फॉर्गेट इस पें और सफ्रिंग वेनवर ही लुकेट दा त्री ही यह बता इद बीकारी है वह लेबन्नम ट्री को देखता है तो उसकी शुनदर्था से खुस हो जाता है उसे लेबन्नम ट्री को बूल जाता है क्या तरी किस तरीत रिकलिए पासिंग तरह नहीं है फृ Всем गर वह идभर मेंडर एक्सkt कर然后 कि Damit कि वो अपना विग्यापन क्यों नहीं करता तो लेबर्नम ट्री नोट टो एडवर्टाइज इस सेल्फ विकोज इस वेल्यू इंक्रीज ओटोमेटिकली इंदा समर सिर्जन क्योंकि उसकी जो विसेश्था है वो अपने आप ही गर्मियों के सिर्जन में अपने आप ही दिखन देखने को हमें मिल जाते हैं क्योंकि सूरज की रोशनी घर्मियों में उसकी पत्तियों को सुनहरा बना देती है नेक्स्ट है रिप्लेज दा अंडरलाइन वर्ड वर्ड विट वर्ड्स ओफ यॉर ओन टू मेक सुटेवल प्रेसिस तो यहां पर आंसर मैंने सभी के लिए ह तो इस तरीके से हैं आपर कोशन कंप्लीट होता है नेक्स्ट है टिक दर एप्रप्रियेट वर्ड विटिन ब्रेकिट टू करेक्ट दी फॉर्म इस अब यहां पर हमें ब्रेकिट के जो क्लूज दिये हुए हैं उनको यूज करते हुए इन सेंटेंस को कंप्लीट करना है फ इस तरीके से जितने यो भी फिनाइट है और नोन फिनाइट है मैंने आपर सभी के आंसर लिख दिये हैं इसके बाद हम इन्हें करने के बाद अब हम नेक्स्ट कोशन पर मूब करने वाले हैं इस तरीके से इक वोगया है जिसमें कहा गया है को जोई पियर सोफ सेंटेंज सभाय यूसिंग दा वर्ड इस ब्रैकेट में जो भी वर्ड दिया हुआ है उसको उसको यूस करती हुए हमें इन सेंटेंशिस को जोइन करना ही परस्ट में görüş किया इस SO जोईन कर दिया इस तरीके से से किन में से किन का आंसर भी आप देख सकते हैं से भी को मैंने ब्लू कलर में लिखा हूँ है इन्हें करने बाद हम नेक्ष्ट को स्न पर चाह पोंच थे हैं कि नेस्ट है इसमें लाश्ट को सन राइट आ समरी ओप डिस पॉयम इस पॉयम को की हमें आपि समरी लिखनी है समरी आप सकते हो यहाँ पर पुरी छोटे सा पेरेग्राफ में हमने आपि समरी लिखी है इस दो इस की समरी को मैं थोड़ा पड़ देता हूं इन दिस पॉम दपोईट मीरा उब्रई यह तो आप जानते ही है इस पॉम को किसने लिखा था पोईट मीरा उब्रई ने वो क्या लिखती है कि कैसे एक साधारन सा पेड जब उस पे फूल आ जाती है तो वो किस तरीके से चमकने लगता है कि कितना सुन्दर लगने लगता है जब उसके फूल खिलने लगते है इस अपेरेंस चेंज इन डिफरेंट सिजन कि उसका जो भी लुक है वो हर मोसम में बदलता है जैसे कि आपने पोईब में पढ़ा होगा गर्मियों के सीजन में उसकी पत्यां चमकती है जब हवा चलती है तो उसकी पत्या लोगों के उपर गिरती है तो इस तरीके से अलग-अलग मौसम में अलग-अलग उसकी वैल्यू बताई गई है मतब देखिए यहीं पे सभी मोसम के बारे में बताया गया है कि हर मोसम में जब सीजन बदलता है या मोसम बदलता है तो किस तरीके से उसमें असर आते है कि या क्या चेंजिस आते हैं इत गलो लाइक का ब्राइट टोपेज ब्राइट टोपेज क्या है एक प्रीसेस इस च्टोन है तो उसकी तरह चमकता है एंड कैची स्टेट अटेंशन ओफ एफरी पेट्रों डेट पासिस भाई कि जितने भी या लोग या पैदे चलने वाले याद लोग हैं वो जब उस जिए से जा रहे होते हैं तो सभी का अटेंशन वो अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेता है यहां तक कि जो गरीब है जो उसे देख सकता है उसकी खुबसूरती को देखकर बहुत जादा खुस होता है उसे अच्छे लगती है उसका साथ और वो अपने दुखों को अपनी अगर आपको प्लेइस्ट चाहिए तो आप चैनल के प्लेइस्ट में जाएए आपको इस क्लास के सभी वीडियो के एक्स्प्लेइनेशन सभी चेप्टर के को सरांसर एक्सवसाइज सभी मिल जाएंगे और अगर वीडियो अच्छी लग रहे है तो प्लीज लाइक जूरू ओलन तक्य। वीडियो टूखे याइध क्यों धर आप